नमस्कार दोस्तों, GK Dest Today सामान्य अध्ययन के लेक्चर क्रमांक पाँच में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह वीडियो हमारा तेरह मार्च दो हज़ार उन्नीस का है। यह हमारी डेली GK Dest आधारित सीरीज है जो कि हम डेली वीडियो इसके अपलोड किया करेंगे। दोस्तों अभी कुछ कारणों की वजह से हमारे डेली वीडियो अपलोड नहीं हो पाए हैं, इस वजह से हम आज की आज दोस्तों इसके वीडियो अपलोड कर रहे हैं। वीडियो क्रमांक आठ तक अपलोड हो जाएंगे आज आज दोस्तों। और जब आप हमारी दी गई डिस्क्रिप्शन बॉक्स की लिंक से आप हमारे career dash academy dot com पर जाएंगे तो इसकी आप इन वीडियो सीरीज की आप इसकी career dash academy dot com पर प्रैक्टिस भी कर सकते हैं और आप ये पिछले लेक्चर में जा सकते हैं। अभी हमने दो इसके जो वीडियो है, मतलब इसकी प्रश्नावली क्रमांक दो है, उसके एम सी क्यू प्रैक्टिस अपलोड कर दिए गए हैं और पी डी एफ भी इसकी बहुत शानदार पी डी एफ है दोस्तों, इसकी अपलोड मतलब हो चुकी है और आप डाउनलोड कर सकते हैं। उक्त वीडियो आगामी प्रतियोगी परीक्षाएं जिसमें सामान्य ज्ञान से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाने हैं उसके लिए महत्वपूर्ण है। और ये सामान्य अध्ययन सामान्य ज्ञान के अंतर्गत हम निम्न टॉपिक पर इसमें कंसेप्ट आधारित क्वेश्चन शामिल करते हैं जिसमें व्याख्या सहित शामिल होती है। और ये हमारा वीडियो क्रमांक पाँच है जो कि तेरह मार्च दो हज़ार उन्नीस का है। आइए हम शुरू करते हैं इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन कि नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है। नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट जो स्थित है वह लखनऊ उत्तर प्रदेश में स्थित है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट स्थित है। भारत का पहला रॉकेट अंतरिक्ष में कब दागा दागा गया था? भारत का पहला रॉकेट अंतरिक्ष में जो दागा गया था वह इक्कीस नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी को दागा गया था। दोस्तों यदि आप तैयारी कर रहे हैं रेलवे की, एन टी पी सी या फिर ग्रुप डी की, जिसमें भी gk से संबंधित क्वेश्चन पूछना है पूछे पूछे जाने हैं, तो आप इसकी रिवीजन के तौर पर career dash academy dot com पर जा सकते हैं। और ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है दोस्तों, क्योंकि कंसेप्ट आधारित हम इसमें gk शामिल करते हैं। और भारत का पहला रॉकेट अंतरिक्ष इक्कीस नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ को दागा गया था और भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम डॉक्टर विक्रम साराभाई की संकल्पना है, जिन्हें भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक कहा जाता है। भारतीय संविधान के किस भाग के अंतर्गत मौलिक अधिकार का उपबंध शामिल है? आप ध्यान देंगे कि हमने पिछले वीडियो में भी भाग से संबंधित संविधान के भाग से संबंधित क्वेश्चन शामिल किया गया था, तो एक हम ये टॉपिक वाइज शामिल कर रहे हैं वैसे तो, और भाग तीन के अंतर्गत मौलिक अधिकार शामिल है। भारतीय संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकार शामिल है, इसके अनुच्छेद बारह से पैंतीस शामिल होते हैं। अनुच्छेद जो भारत संविधान के अनुच्छेद भाग तीन में मौलिक अधिकार के उपबंध के साथ अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक शामिल होते हैं। नौवीं अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत कब जोड़ी गई थी? जो नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी वो प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत कब जोड़ी गई थी? ये वर्ष उन्नीस सौ मतलब इक्यावन में जोड़ी गई थी। नौवीं अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन हुआ था, उसमें वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में जोड़ी गई थी। इसमें राज्य द्वारा संपत्ति अधिग्रहण के उपबंधों का उल्लेख है, जिसमें कुल दो सौ चौरासी अधिनियम है दोस्तों। राज्य द्वारा संपत्ति अधिग्रहण, ध्यान दें, ये मोस्ट इंपोर्टेंट हो जाता है आपका। भारतीय संविधान में आपात उपबंध किस देश से लिया गया है? आपको बताना है कि भारतीय संविधान में आपात उपबंध जो लिए गए हैं वो जर्मनी से लिए गए हैं, जर्मनी और जर्मनी से लिए गए हैं दोस्तों। भारत में बेरोजगारी का मुख्य स्वरूप क्या है? ये मुख्य प्रकार नहीं है, बेरोजगारी का स्वरूप क्या है, ये मुख्य स्वरूप मतलब किससे ज्यादा हमारे बेरोजगारी बढ़ती है हमारे भारत में, तो ये संरचनात्मक मुख्य स्वरूप है। वैसे तो ये हमारे भारत देश में चक्रीय बेरोजगारी भी है, ऐच्छिक भी है, लेकिन जो मुख्य स्वरूप है जिसके कारण हमारा होता है वह संरचनात्मक बेरोजगारी है। पानी में बुलबुले का चमकना किस प्रकाशीय घटना का उदाहरण है? पानी यदि पानी है और उसमें बुलबुला चमक रहा है तो यह एक पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना है दोस्तों, पानी में बुलबुले का चमकना। और ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन एक प्रकाशीय परिघटना जिसमें प्रकाश की किरण एक माध्यम के तल पर ऐसे कोण पर आपतित होती है, इसका परावर्तन उसी माध्यम में हो जाता है। इसके लिए आवश्यक शर्त है जो कि प्रकाश की किरण अधिक आवर्तनांक के माध्यम से कम आवर्तनांक वाले में प्रवेश करे, यानी सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है और आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से मान होता है, तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना होती है। ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन से संबंधित फैक्ट है दोस्तों, और ये अपने दिमाग में ये उतार लें दोस्तों पूर्ण आंतरिक परावर्तन की। इसमें आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से जो है वो अधिक होता है और एक ही कोई किरण एक ही माध्यम से जाती है उसी माध्यम से वापस लौट जाती है, और ये जो किरण जाती है वो अधिक अपवर्तनांक वाले माध्यम से कम अपवर्तनांक अपवर्तनांक माध्यम में प्रवेश करती है, यानी सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है। और पानी में बुलबुले का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण हो जाएगा। जिम्नास्टिक खेल की शुरुआत किसने की थी? आपको बताना है कि जिम्नास्टिक खेल की शुरुआत किसने की थी। इसके पितामह अलग है और शुरुआत की थी फेडरिक जेहान ने। फेडरिक जेहान ने जिम्नास्टिक खेल की शुरुआत की थी। केडी जाधव भारत जिम्नास्टिक के खिलाड़ी हैं दोस्तों। किसके सुझाव पर एशियाटिक खेल का नाम एशियाई खेल रखा गया था? प्रारंभ में जो एशियाई खेल है उसका एशियाटिक के नाम से शुरू हुए थे और पंडित जवाहरलाल नेहरू की जो है सुझाव पर इसे एशियाई खेल रखा गया था, नहीं तो पहले इन्हें क्या पुकारते थे, एशियाटिक खेल पर पुकारते थे। और जिम्नास्टिक की उत्पत्ति ग्रीक शब्द के जायोनोस से मानी जाती है और प्राचीन ओलंपिक खेलों में सात सौ छिहत्तर ईस्वी पूर्व से तीन सौ तिरानवे ईस्वी पूर्व तक जिम्नास्टिक खेल होते थे। प्राचीन ओलंपिक खेलों में भी होते थे दोस्तों, अभी आधुनिक खेलों में तो होते ही हैं। और एसेज ऑन गीता पुस्तक के लेखक कौन है? एसेज ऑन गीता पुस्तक के जो लेखक हैं उन्हें S Radhakrishnan, S Radhakrishnan essays on Gita पुस्तक के लेखक हैं। दोस्तों हम इस सीरीज को और इम्प्लीमेंट करेंगे। अभी हमने जो भी इसके ऑप्शन है उसकी उसके द्वारा जो पुस्तक लिखी गई है ऐसे हम ऑप्शन शामिल किया करेंगे, तो ये हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हो जाया करेंगे दोस्तों। और इसके एस राधा राधाकृष्णन ने एसेज ऑन गीता पुस्तक लिखी गई है। भारत देश में वीरता के लिए दिया जाने वाला चौथा सबसे बड़ा सम्मान कौन सा है? आपको बताना है कि भारत देश में वीरता के लिए दिया जाने वाला चौथा सबसे बड़ा सम्मान होता है अशोक चक्र। अशोक चक्र भारत की शांति के समय सबसे ऊंचा वीरता का पदक है। यह सम्मान सैनिकों और असैनिकों की असाधारण वीरता शूरता बलिदान के लिए दिया जाता है। यह मरणोपरांत भी दिया जा सकता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन ईस्वी में की गई थी और इसकी जो राशि है अभी चौदह सौ रुपये का मासिक भत्ता मिलता है। ये जो इसमें बढ़ोतरी भी की जा सकती है, तो ये जो बढ़ोतरी वाले हैं ये स्टार लगा के रखा करें और अपनी पेन कॉपी पर दो दोस्तों कर लिया करें। और इसके प्रथम विजेता है वो सुहास विश्वास बची जत्तर सिंह और नर बहादुर थापा उन्नीस सौ बावन में दिए गए थे। नर बहादुर थापा, बचित्तर सिंह, सुहास विश्वास ये ये प्रथम विजेता हैं भारत देश के वीरता के लिए अशोक चक्र के। मातृत्व लाभ संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सत्रह के अनुसार प्रसव के पूर्व मातृत्व लाभ की सीमा कितने सप्ताह पूर्व नहीं दी जा सकती है? ये भारत सरकार का जो नियम है मातृत्व लाभ संशोधन अधिनियम है अधिनियम है उन्नीस सौ सत्रह को, इसमें कुछ संशोधन किया गया है। पहले दोस्तों यह छह सप्ताह पूर्व जो है वो मातृत्व लाभ की सीमा नहीं दी जा सकती है। यदि आपके आठ सप्ताह पूर्व नहीं दी जा सकती है। अब पुराने अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के तहत प्रसव की उपेक्षित तारीख छह सप्ताह पहले नहीं दिया। यदि किसी को मातृत्व लाभ संशोधन अधिनियम मतलब मातृत्व लाभ अधिनियम के अंतर्गत लाभ देना है, जो भी प्रसव महिला है वो अब आठ सप्ताह से पहले उसको लाभ नहीं दिया जाएगा। इसका ये है सारांश। और अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि नील नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है। आपको बताना है कि नील नदी के किनारे दोस्तों बहुत शहर बसे हुए हैं, तो उसमें कंफ्यूजन नहीं होना, क्योंकि पिछले वीडियो में हमें ऐसा ही क्वेश्चन शामिल किया गया था। तो कहीरा जो मिस्र मिस्र का एक आसमान शहर है, वह भी जो है वो आसवान शहर है, वह भी नील नदी के किनारे बसा हुआ है। और कहरा मिस्र का आता है, वह भी नील नदी के। और हैम्बर्ग जर्मनी का जो शहर है वो एल्बे नदी के किनारे बसा हुआ है। वहीं बॉन शहर है वो जर्मन वो भी जर्मनी रहनी नदी के किनारे बसा हुआ है। और अंकारा टर्की वो किजल नदी के किनारे बसा हुआ है, किजल नदी के किनारे बसा हुआ है। दोस्तों ये जो विश्व से संबंधित हमारे क्वेश्चन होते हैं तो ये हम ये अधिक से अधिक इसके जो वो है डिस्क्रिप्शन में यानी डिटेल में शामिल किया करेंगे। वायुमंडल का सबसे निचले भाग की ऊंचाई धरातल से औसतन बारह किलोमीटर तक क्या होती है? और यदि दोस्तों आपने ये आपने देखा होगा, ये हमारे पिछले वीडियो देखे हैं, तो इस इससे कंसेप्ट वायुमंडल से संबंधित कंसेप्ट आधारित क्वेश्चन हमने शामिल किए गए थे। तो इसमें क्षोभ मंडल क्षोभ मंडल है यदि निचले भाग की ऊंचाई की धरातल से औसतन और अस्सी किलोमीटर से छह सौ किलोमीटर की ऊंचाई वाला वायुमंडलीय भाग क्या कहलाता है? हमारा आयन आयन मंडल कहलाता है। इस भाग में स्वतंत्र आयन की संख्या प्रचुर मात्रा में पाई जाती है और छह सौ किलोमीटर की ऊंचाई से अधिक वायुमंडलीय भाग बाह्यमंडल यानी चुंबकीय मंडल कहलाता है। और समताप मंडल क्या है? वायुमंडल के ऊपर लगभग पचास किलोमीटर तक की ऊंचाई तक के क्षेत्र को समताप मंडल कहते हैं। यहाँ तापमान स्थिर रहता है आपका। पुलकिट झील किस द्वीप द्वारा समुद्र से अलग, अलग करती है? जो पुलकिट झील है वो किस द्वीप द्वारा अलग करती है? ये करती है नेल्लोर के निकट श्री हरिकोटा प्रवाल निर्मित द्वीप द्वारा पुलकिट झील द्वारा समुद्र से अलग करती है, नेल्लोर के निकट श्रीकटी श्री हरिकोटा प्रवाल द्वीप द्वारा। और एक सितंबर दो हज़ार सोलह को गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड द्वारा माजली द्वीप को विश्व का सबसे बड़ा द्वीप घोषित किया गया है। ये माजली द्वीप की बात हो रही है। यह द्वीप ब्रह्मपुत्र एवं लोहित नदियों के संगम पर स्थित है। और ये पम्बन द्वीप है जो पम्बन द्वीप मन्नार की खाड़ी में स्थित है। पम्बन द्वीप मन्नार की खाड़ी में स्थित है। अंडमान निकोबार का सबसे उत्तरी द्वीप कौन सा है? आपको बताना है कि अंडमान निकोबार जो द्वीप समूह है उसका सबसे उत्तरी द्वीप कौन सा है? तो ये है लैंडफॉल द्वीप। ये मोस्ट इंपोर्टेंट द्वीप है दोस्तों। और कोको जलमार्ग इसे म्यांमार के कोको द्वीप से अलग करता है और यहाँ चीन से निगरानी तंत्र लगाया गया है। और कोको जलमार्ग है जो इसे म्यांमार के कोको द्वीप से अलग करता है। ये उत्तरी द्वीप है और ये हमारा अंडमान निकोबार का लैंडफॉल, ध्यान दें दोस्तों। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सी आर पी एफ की स्थापना कब हुई थी? आपको बताना है कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सी आर पी एफ की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी हमारी सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को हुई थी केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की स्थापना, सी आर पी एफ की स्थापना। और क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस के नाम से इसकी स्थापना हुई थी और इसका नाम बदल के उन्नीस सौ उनचास में बदल के सी आर पी एफ किया गया था। इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली प्रथम महिला भारतीय कौन है? ये इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला हमारी आरती साहा है। आरती साहा ने ऐसा कारनामा किया था कि जो इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला है। भारत की प्रथम महिला अधिवक्ता रेगना गुहा है। रेगना गुहा का नाम भारत की प्रथम महिला अधिवक्ता होने का गौरव प्राप्त है इन्हें। और प्रथम महिला राजदूत विजय लक्ष्मी पंडित हैं, उन्नीस सौ सैंतालीस में बनाया गया था। और सोवियत संघ इंडियन एयरलाइंस की प्रथम महिला पायलट है कैप्टन दुर्बा बनर्जी, उन्नीस सौ छियासठ में इन्हें बनाया गया था। आप ध्यान दें कि सोवियत संघ इंडियन एयरलाइंस की प्रथम महिला पायलट कौन है? हमारी भारतीय कैप्टन दुर्बा बनर्जी, जिन्हें उन्नीस सौ छियासठ में बनाया गया था। अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम I F C की स्थापना कब की गई थी? अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम I F C की स्थापना जो की गई थी वह उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में की गई थी। और अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम का जो मुख्यालय है वो वाशिंगटन डी सी में है और यह विश्व बैंक से संबंधित है, जिसके द्वारा आर्थिक विकास को प्रोत्साहन दिया जाता है। विकासशील राज्यों के निजी व्यवसायों को यह सहायता प्रदान करता है।
विलियम गिब्सन ने अपनी पुस्तक न्यूरोमेंसर ने सर्वप्रथम किस शब्द का सबसे पहले निर्माण किया है? विलियम गिब्सन ने अपनी पुस्तक न्यूरोमेंसर में सर्वप्रथम किस शब्द का जो है वो पहले निर्माण किया है? ये साइबर स्पेस किया है। और ये इसी प्रकार का क्वेश्चन है, कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चन है। विलियम गिब्सन ने अपनी पुस्तक न्यूरोमेंसर में सर्वप्रथम साइबर स्पेस का शब्द का प्रयोग किया गया था। और इसकी डिटेल देखते हैं हम कि दुनिया भर में पहले कंप्यूटर फैले कंप्यूटर संचार नेटवर्क तथा उसके चारों ओर फैले सूचनाओं के भंडार को साइबर स्पेस की काल्पनिक नाम दिया गया है। कंप्यूटर पर उपलब्ध इंटरनेट के माध्यम से विभिन्न सेवाओं के उपयोग को क्या कहा जाता है? कंप्यूटर पर उपलब्ध इंटरनेट के माध्यम से विभिन्न सेवाओं के उपयोग को क्या कहता क्या क्या कहा जाता है? क्लाउड कंप्यूटिंग कहा जाता है दोस्तों। क्लाउड कंप्यूटिंग इंटरनेट पर उपलब्ध इंटरनेट के माध्यम से विभिन्न सेवाओं के उपयोग को कहा जाता है क्लाउड कंप्यूटिंग। तो दोस्तों इसका आंसर है क्लाउड कंप्यूटिंग। क्लाउड कंप्यूटिंग कहा जाता है यदि इंटरनेट पर उपलब्ध इंटरनेट के माध्यम से विभिन्न सेवाओं का उपयोग करना, इतना ही ध्यान रखें। और क्लाउड कंप्यूटिंग जो होता है या मेघ संगणना वास्तव में इंटरनेट आधारित एक प्रक्रिया होती है और एक कंप्यूटर एप्लीकेशन का इस्तेमाल है। गूगल ऐप्स क्लाउड कंप्यूटर का एक उदाहरण है जो बिजनेस एप्लीकेशन ऑनलाइन मुहैया कराता है और वेब ब्राउजर का इस्तेमाल कर इस तक पहुंचा जा सकता है। क्लाउड कंप्यूटर में ट्विटर आपका आ जाएगा, YouTube, Facebook, web browser, email आदि शामिल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, कार्बन क्या होता है? ये हमारा साइंस से संबंधित क्वेश्चन है कि कार्बन क्या होता है। तो कार्बन एक अधातु होती है, कार्बन अधातु होती है। इसके बारे में हम डिटेल देखते हैं कि पृथ्वी पर पाए जाने वाले तत्वों में कार्बन या प्रांगर, इसे प्रांगर भी कहते हैं, कभी कभार ऐसा क्वेश्चन लिखा होता है। और यह मुख्य प्रमुख एवं महत्वपूर्ण तत्व होता है और यह रासायनिक तत्व है। इसका संकेत सी होता है, इसकी परमाणु संख्या छह होती है और इसकी मात्रा संख्या बारह एवं परमाणु भार बारह होता है। और ये ये तीन प्राकृतिक समस्थानिक होते हैं। ध्यान दो, ये ये जो छह हमारे परमाणु क्रमांक हैं ये बराबर हैं और लेकिन बारह, तेरह, चौदह इसमें बढ़ोतरी हो रही है, तो ये समस्थानिक होते हैं। नए खोजे गए उच्च ताप अतिचालक कौन सा है? ये तो आपको बताना है। जो नए अभी नए खोजे गए तथ्य हैं उसके उच्च अतिताप चालक है सेरेमिक ऑक्साइड, सेरेमिक ऑक्साइड कहा है। और ये सेरेमिक सेरेडाइक इन माइक्रोवेव सर्किट में महत्वपूर्ण तथ्य है और इसके क्रिस्टल राशि रसायन विज्ञान की पूरी समझ भविष्य के विकास के लिए मौलिक है। दोस्तों, स्वतंत्रता के पश्चात देश की प्रथम औद्योगिक नीति कब लाई गई थी? जब हमारा देश आजाद हो गया था उसके बाद प्रथम औद्योगिक नीति लाई गई थी छह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को, छह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस में।
कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? आपको बताना है कि जो कोणार्क का सूर्य मंदिर है उसका निर्माण किसने कराया था, तो ये नरसिंह देव ने कराया था। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन होता है दोस्तों। जो भी आपके मंदिर होते हैं उसका निर्माण या सदी पूछा जाता है तो ये जरूर आप देख लिया करें। कोणार्क सूर्य मंदिर भारत में उड़ीसा राज्य में जगन्नाथपुरी से पैंतीस किलोमीटर उत्तर पूर्व में कोणार्क नामक शहर में स्थित है। यह भारतवर्ष की चुनिंदा सूर्य मंदिरों में से एक है और इसे उन्नीस सौ चौरासी में यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर स्थल के रूप में मान्यता दी थी। हल्दिया तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है? ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है और ये हल्दिया तेल शोधक कारखाना आपके पश्चिम बंगाल में स्थित है। बस इतना ही आता है इसका आंसर, इसकी डिटेल के बारे में ज्यादा पता नहीं है मुझे। बेसाल्टी लावा कहाँ पाया जाता है? आपको बताना है कि बेसाल्टी लावा कहाँ पाया जाता है और ये दक्कन ट्रैप में पाया जाता है। दक्कन ट्रैप में बेसाल्टी लावा पाया जाता है। दक्कन ये ट्रैप को उद्वेदन बोली बोला जाता है और भारत के पश्चिमी हिस्से में एक प्रदेश है, भौगोलिक प्रदेश है, जहां की भूवैज्ञानिक संरचना क्रीटासियस युग के ज्वालामुखी के उद्ययन के दौरान बनी बेसाल्ट चट्टानों से हुई है और इसके इलाके में बेसाल्ट के ऊपर बनी काली रेगुर मिट्टी भी पाई जाती है। तो ये भी इंपॉर्टेंट होती होती है, दक्कन ट्रैप में काली रेगुर मिट्टी पाई जाती है। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आपको बताना है कि दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है। दोस्तों अभी ये जो आपकी रेलवे की एग्जाम निकली हुई है और इससे संबंधित हम जो रेलवे के जो भी जो भी क्वेश्चन हुआ करेंगे उससे हम लगभग पांच क्वेश्चन शामिल किया करेंगे इसमें, जब तक कि आपकी एग्जाम होने वाले हैं। तो अभी इसमें कम शामिल किए गए हैं। तो ये दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का जो मुख्यालय है वह बिलासपुर में स्थित है, ये बिलासपुर में स्थित है। और उत्तर मध्य रेलवे का जो मुख्यालय है वह प्रयागराज इलाहाबाद में है। वहीं पूर्वी तटीय रेलवे का भुवनेश्वर में है। उत्तर पश्चिम रेलवे का आपका जयपुर में आता है। ध्यान दें जो जयपुर का आता है वह उत्तर पश्चिम लग जाता है। तो मुख्यालय एटलीस्ट तो आपको ध्यान रखना ही पड़ेंगे। और वर्ष दो हज़ार अठारह का राष्ट्रीय तानसेन सम्मान किसे प्रदान किया गया है? वर्ष दो हज़ार अठारह का ये मध्य प्रदेश का मोस्ट इंपोर्टेंट सम्मान समारोह है और ये जो है वो एस एस सी में एग्जाम पूछा गया है दोस्तों। और ये सितार वादक मंजू मेहता को वर्ष दो हज़ार अठारह का राष्ट्रीय तानसेन सम्मान प्रदान किया गया है। छब्बीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को प्रख्यात सितार वादक मंजू मेहता को वर्ष दो हज़ार अठारह के राष्ट्रीय तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया है। इस सम्मान के तहत मंजू मेहता को दो लाख रुपए की राशि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रदान की गई है। ध्यान दें दोस्तों, ये छब्बीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को प्रख्यात सितार वादक मंजू मेहता को वर्ष दो हज़ार अठारह के राष्ट्रीय तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया है और इस सम्मान के तहत दो लाख रुपए की राशि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रदान की गई है दोस्तों।
भारत देश का पच्चीसवां उच्च न्यायालय किस राज्य में खोला गया है? तो ये वैसे तो आपका करंट अफेयर्स का क्वेश्चन दिखता है, लेकिन ये आपका gk में परिवर्तित हो गया है, क्योंकि पच्चीसवां उच्च न्यायालय किस देश में खोला गया, सॉरी किस राज्य में खोला गया है? ये आंध्र प्रदेश में खोला गया है। और ये एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस को आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय का कार्यशील हो गया है। प्रारंभ में यह न्यायालय अस्थायी भवन के रूप में कार्य करेगा। बाद में यह उच्च न्यायालय आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती जस्टिस सिटी में स्थापित किया जाएगा। जस्टिस चागरी प्रवीण कुमार को आंध्र प्रदेश का उच्च न्यायालय का पहला मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। क्या नाम है इनका? जस्टिस चगा चगारी प्रवीण कुमार, चगारी प्रवीण कुमार नाम है इनका, जिन्हें उच्च न्याय आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय का प्रथम मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है। केंद्र सरकार द्वारा सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार की शुरुआत कब की गई थी? केंद्र सरकार द्वारा सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन की जो शुरुआत की गई थी वह अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार अठारह को की गई थी। अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार अठारह को केंद्र सरकार द्वारा सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन की शुरुआत की गई थी। केंद्र सरकार ने अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार अठारह को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार शुरू करने की घोषणा की गई थी। यह पुरस्कार उन व्यक्तियों तथा संस्थानों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने देश में आपदा प्रबंधन के देश के क्षेत्र में देश में उल्लेखनीय कार्य किया है। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अनुसार तीन संस्थानों तथा व्यक्तियों को यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है, जिसके तहत पांच लाख से इक्यावन लाख की राशि जो है प्रदान की जाएगी। हम इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, और आपको हम बता दें इसकी एम सी क्यू हम जल्द ही हमारे वेब पोर्टल पर अपलोड कर देंगे। और ये दोस्तों आप माने या ना माने, ये जो हमारा करियर डेस्ट एकेडमी का जो एम सी क्यू है और पी डी एफ है, ये आपके जो है रिवीजन करने के तौर पर बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होगी दोस्तों, क्योंकि आप इतना जो है वो आपको एक साथ मटेरियल जो है हम देंगे आपको और कर सकते हैं आप। और हम पहले इसका आंसर देख लेते हैं कि देश के सबसे लंबे दोहरे बोनी बोली ब्रिज का उद्घाटन प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने कब किया? हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मोदी जी ने देश के सबसे लंबे दोहरे बोगीबील ब्रिज का उद्घाटन कब किया गया था? तो इसका आंसर हम देखते हैं पच्चीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को। पच्चीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को देश के सबसे लंबे दोहरे बोगीबील ब्रिज का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया। यह ब्रिज असम के डिब्रूगढ़ में ब्रह्मपुत्र नदी पर बनाया गया है। इसकी लंबाई चार दशमलव चौरानवे किलोमीटर है और इसका निर्माण इक्कीस अप्रैल दो हज़ार दो में शुरू किया गया था। और बोगीबील भारत का सबसे लंबा रेल सह सड़क सेतु होगा। ये ध्यान दें, बोगी रेल बोगी बोगीबील भारत का सबसे लंबा रेल सह सड़क सेतु है दोस्तों। तो ये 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 आप नौ मार्च से नौ मार्च से हमारा यह जो है सीरीज स्टार्ट की गई थी, मैं बार बार बता रहा हूं आपको, तो मैं इसलिए बता रहा हूं कि ये हमारे जो डेट बाय डेट आधारित होगी और किसी कारण से यदि हम डेली इसके वीडियो अपलोड नहीं कर पाते हैं तो हम डेली वीडियो अपलोड दोस्तों मिलेंगे आपको डेट बाय डेट, इसी इसी वजह से फिक्स किया गया है। और अभी जो भी वीडियो अपलोड किए गए हैं वो हम आप देख लें। हमारा यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।